हेलो दोस्तों, आज मैं crt tv kit के बारे में बता रहा हूँ, कैसे चेक किया जाता है इसका वोल्ट और डेड हो सेट तो कैसे चेक करके इसको बनाया जाता है। सबसे पहले ये दोनों पॉइंट पर यहाँ और यहाँ एसी वोल्ट हम चेक करेंगे, 220 वोल्ट। यहाँ 220 वोल्ट ओके है तो मेन लीड और स्विच जो है कि ठीक है। उसके बाद यहाँ से फ्यूज चेक करेंगे। फ्यूज चेक करने के बाद ये दोनों पॉइंट पर एसी वोल्ट आना चाहिए। अगर यहाँ एसी वोल्ट ओके है तो इधर का सब ठीक है। अगर एसी इधर ठीक नहीं है तो ये फ्यूज और यहाँ एलएफसी चौक जो है इसको चेक करेंगे। कॉइल होता है यहाँ पर ट्रांसफार्मर टाइप का, इसको चेक करेंगे। यहाँ एसी वोल्ट ठीक है तो हम यहाँ पर कंडेंसर पर डीसी 300 वोल्ट चेक करेंगे। यदि डीसी वोल्ट यहाँ नहीं मिल रहा है तो यहाँ ब्रिज डायोड चार गो लगा हुआ है, एक ठो यहाँ, एक ठो यहाँ और एक ठो यहाँ, एक ठो यहाँ, चार ठो ब्रिज डायोड है, उसको चेक करेंगे। उसके बाद डीसी इस कंडेंसर पर डीसी 300 वोल्ट आना चाहिए। यदि यहाँ डीसी 300 वोल्ट आ रहा है तो हम यहाँ पर 110 वोल्ट चेक करेंगे इस पॉइंट पर। 110 वोल्ट यदि ठीक है तो कोई बात नहीं, अगर ठीक नहीं है तो इधर हम चेक करेंगे इस एसटीआर के बीच वाला पॉइंट पर 18 वोल्ट, और यहाँ पर ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है तो ट्रांसफार्मर पॉइंट से इधर से होकर जाता है आपको एसटीआर के पिन नंबर 1 पर। यहाँ पर 300 वोल्ट चेक करेंगे। डिजिटल मीटर से अगर एसएमपीएस काम कर रहा है तो डिजिटल मीटर से यहाँ voltage नहीं चेक हो पाएगा। यदि सेट अभी ख़राब है, 110 नहीं निकल रहा है, तो यहाँ पर डीसी 300 वोल्ट मीटर बताएगा। अगर नहीं बताया, डीसी अगर 300 वोल्ट बता रहा है तो इसका मतलब ये सेट अभी ओके नहीं है, एसएमपीएस अभी ठीक नहीं है। तो क्या करेंगे, यहाँ रेजिस्टेंस होता है, दो ठो रेजिस्टेंस 120 किलो और 120 किलो सीरीज में रहता है, 120 यहाँ 120 यहाँ, तो 240 किलो का रेजिस्टेंस से 18 वोल्ट आपको इस बीच वाला पॉइंट पर, यानी 3 नंबर, 1 2 3 नंबर एसटीआर के 3 नंबर पर आना चाहिए। अगर 18 वोल्ट नहीं मिल रहा है और यहाँ पर 300 वोल्ट मिल रहा है तो ये रेजिस्टेंस चेक करेंगे ओपन के लिए। यदि रेजिस्टेंस ठीक है तब एस टी आर शॉर्ट है, तो एस टी आर निकाल कर तब चेक करना चाहिए। यहाँ पर 18 वोल्ट मिलना चाहिए। यदि नहीं मिल रहा है तो ये रेजिस्टेंस ओपन है, अगर मिल रहा है तो ये ठीक है। उसके बाद एस टी आर बदल कर देखेंगे, voltage ओके हो जाएगा तो यहाँ पर 4 वोल्ट मिलना चाहिए 5 नंबर पिन पर, और 4 नंबर पर पॉइंट फाइव वोल्ट यानी आधा वोल्ट मिलना चाहिए। उसके बाद सेट एस टी आर बदलने के बाद सेट ओके हो जाएगा। ओके क्या वन टेन बदलने लग, मिलने लगेगा तो वन टेन यहाँ पर चेक करेंगे। वन टेन जब आ जाएगा तो 24 वोल्ट यहाँ चेक करेंगे, 12 वोल्ट यहाँ चेक करेंगे, 18 वोल्ट यहाँ चेक करेंगे। इसके बाद अगर सेट नहीं ऑन हो रहा है तो सबसे पहले 5 वोल्ट यहाँ चेक करेंगे, जो कि स्टैंड बाई वोल्ट होता है। ये 5 वोल्ट 12 वोल्ट से बनता है। 12 वोल्ट से एक रेजिस्टेंस और एक यहाँ जेनर लगाकर 5 वोल्ट बनता है। यही 5 वोल्ट आपको मेन आईसी के पिन नंबर 9 नंबर पर आएगा और यहाँ पर मेमोरी आईसी है इस पर भी आएगा। ये voltage check करेंगे तब उसके बाद स्टैंड बाई रिमोट से या पैनल से हम स्टैंड बाई को ऑन करके देखेंगे। ऑन करने के बाद यहाँ पर 8 वोल्ट मिलना चाहिए और यहाँ पर 5 वोल्ट मिलना चाहिए। ये दो गो ट्रांजिस्टर है, यहाँ पर 5 वोल्ट यहाँ 8 वोल्ट मिलना चाहिए। उसके बाद 24 वोल्ट से लेकर एक रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ ड्राइवर ट्रांसफार्मर है, इस पर 16 वोल्ट मिलना चाहिए और यहाँ ड्राइवर ट्रांजिस्टर है, इस ट्रांजिस्टर पर 16 वोल्ट मिलना चाहिए और इसके बेस पर 0.5 वोल्ट मिलना चाहिए। 0.5 वोल्ट जब यहाँ 8 वोल्ट मिलेगा तब जो है कि यहाँ 0.5 वोल्ट बनेगा। उसके बाद ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी वाइंडिंग पर यहाँ एसी 2 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए। एसी वोल्ट अगर मिल रहा है तो समझिए कि इधर आईसी वगैरह सब ठीक है। तो यहाँ एसी कैसे चेक करेंगे, तो यहाँ पर एलईडी एक ठो जला कर देख लेंगे। एलईडी यदि ठीक से जल रहा है तो इधर का सेट ओके है। उसके बाद ये ट्रांजिस्टर और ईएचटी का चेक करेंगे। तो ई एच टी जब ओके हो जाएगा, ई एच टी काम करने लगेगा, तो यहाँ पर 180 वोल्ट आना चाहिए। ई एच टी के पिन पर लिखा हुआ है 180, यहाँ से एक डायोड लगेगा, डायोड के बाद यहाँ कंडेंसर लगेगा, उसके बाद 180 वोल्ट यहाँ डीसी मिलने लगेगा। और हीटर सप्लाई ये जो है यहाँ से यहाँ पर एक रेजिस्टेंस होगा, रेजिस्टेंस के बाद यहाँ 4 वोल्ट एसी मिलेगा, डीसी नहीं एसी मिलेगा। जब ऐसा एसी मिलने लगा तो समझिए कि सेट हमारा चालू हो गया। और उसके बाद सेट को ट्यूब में कनेक्ट करके देखेंगे। ऐसे जो है इस टाइप से इस पर पूरा जो है कि voltage लिख दिए हैं, इसके अनुसार दोस्तों आप लोग चेक कीजिए और सेट को बनाइए। Thank you.